थाइलेंड में गुरुवार राज से शुक्रवार सुभा तक एक के बाद एक साथ ब्लास्ट हुए जिसमें तीन लोगों की मौत हो गई और करीब 24 लोग जखमी हुए हैं इनमें 8 विदेशी नागरिक हैं आपको बता दें कि थाइलेंड में क्वीन सिरिकित का बड़े मनाय जा रहा है इसे यहां मदर्श डे के तौर पर मनाय जाता है एनलिस्ट, डिप्लोमेट और कुछ ओफिशिल्स इन ब्लास्ट के पीछे उगर मुस्लिमों का हाथ होने का शक्जता रहे हैं पहले दो धमा के हि इन रिजोर्ट के पास हुए इनमें एक शक्ष की मौत हो गई जबकि 20 लोग जखमी हुए इसके बाद सूरत थानी में दो धमा के हुए यहां एक की मौत और तीन लोगों के जखमी होने की खबर है पाचवा और छटा धमा का फुकेत में हुआ यहां भी एक व्यक्ति जखम में हुआ है इसके बाद साथवा धमा का त्रांग में हुआ गायल होने वालों में आठ विदेशी नागरिक हैं यह सभी धमा के मोबाइल फोन से डेटोनेट करके किये गए हैं इन में किस तरह के बम का इस्तेमाल किया गया है फोरेंसिक टीम इसकी जाच कर रही है इन सीरिय को चीन डिपोर्ट कर दिया था माना जा रहा है कि उईगरों ने निर्वासन के विरोध में ये बलाष्ट किये हैं प्राइम मिनिस्टर प्रियुत चान ओचा ने कहा इन बंधमाकों का मकसद सिर्फ अराजकता और भ्रम की स्थिति पैदा करना है इस बंबलाष्ट के पीछ पर असर देखने को मिला है